सबसे पहले ग्लोबल मार्केट की बात करें तो यूएस मार्केट कमजोरी के साथ बंद हुए एशिन मार्केट मिक्स टू पॉजिटिव नोट पर ट्रेट कर रहे हैं SGX निफ्टी 30 पॉइंट का अप्टिक दिखा रहा है करके डेटा की बात करें तो कैश मार्केट में अफईज ने 50 करोर की बीकवाली की वहीं डियाईज ने 307 करोर की बीकवाली की तो नेट-नेट 356 करोर की इंस्तिटिशनल सैलिंग थी एफेंडो के डेटा एफईज का मिक्स टू नगेटिव था Index feature में उन्हें long side चोपन सो कॉंटेक्ट 8 किये वहीं short side 10,000 contact 8 किये Index call में उन्हें 3,300 contact long side कम किये वहीं 6,000 contact short side 8 किये Index put में 1,400 contact long side 8 किये वहीं 8,000 contact short side 8 किये Stocks की बात करें तो Access Bank, L&T और Asian Pant आज focus में रहेंगे क्योंकि आज इनके Q3 results आने वाले है हेवेल्स आज प्रेशन मेरे सकता है क्योंकि इसने कम जो घोसित किये हैं लेकिन पॉली के अपने श्यांदार घोसित किये है तो आज इसमें तेजी देखने को मिल सकती है टेकनिकल आउट्लुक की बात करें तो मार्केट का मोमेंटम अभी वीक बना हुआ है जहां पर 50 दिन क इसके नीचे 12,025 नेक्स्ट इंपोर्टेंट सपोर्ट है तो कह सकते हैं कि 12,100 से 12,025 एक क्रिटिकल सपोर्ट जोन है जहांसे निफ्टी बाउंस बेक कर सकता है अगर इसके नीचे जाता है तो 11,850 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं उपर की साइट 12,220 से 12,300 का एरिय सप्लाइज उनका काम करेगा इंट्राडे की बात करें तो कल का जो लो है 12,162 इंपोर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा क्योंकि आज एक पॉजिटिव ओपनिंग हो रही है अगर निफ्टी इसको कल के लो को होल करता है तो आज एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सक सकता है नहीं तो सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू रह सकता है बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी डाउनसाइड में लीड कर रहा है जहां पर 30,900 से 3850 एक इंपोर्टेंट सपोर्ट जोन है इसके नीचे जाता है तो 30,350 तक जा सकता है उपर में 3450 से 3700 का एरिया इंपोर्टेंट सप्लाई जोन है इंट्रडेंग ही बात करें तो अगर बैंक निफ्टी कलके लो जो 3858 है अगर उसको होल करता है तो एक पोजिटिव मोमेंटम देखा जा सकता है नहीं तो सेलिंग प्रेशर आगे और बढ़ सकता है यह था आज का माकेट से टप धन्यवा आपका देन शुब्र है दो